बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे जो कंट्रैक्चुअल्स है, चाहे प्लस टू लेवल में कंट्रैक्चुअल Lecturers है या हायर एजुकेशन में डिफरेंट कॉलेजेस में जो जॉब करते हैं कंट्रैक्चुअल्स, चाहे करना के कंट्रैक्चुअल्स है करना या चाहे कठुआ के कंट्रैक्चुअल्स है, इन सबों की बात जनरली करेंगे। चाहे कंट्रैक्चुअल्स हो लद्दाख यूनियन टेरिटरी में, चाहे कंट्रैक्चुअल्स हो जे एंड के यूनियन टेरिटरी में, दोनों यूनियन टेरिटरीज 2019 के बाद बनी हुई है। अब इनका कंपेयर हम दिल्ली से करेंगे कि दिल्ली में क्या हो रहा है और यहाँ पर क्या हो रहा है। प्रेजेंट गवर्नमेंट है जे एंड के में, ये यूनियन ऑफ स्टेट्स के अंडर मींस इंडिया के अंडर है। अब यहाँ का सेंट्रल रूल है और उनका मेन फोकस क्या है, उनका मेन जो आइडियोलॉजी है वो है वन निशान, एक निशान, एक प्रधान और एक ही संविधान। मीन्स वन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, वन एक ही तिरंगा होना चाहिए। जब ये है तो डिस्पैरिटीज लोकल बेसिस पे क्यों है? अगर डिस्पैरिटी दिल्ली भी यूनियन टेरिटरी है, गोवा भी यूनियन टेरिटरी है, चंडीगढ़ भी यूनियन टेरिटरी है, जे एंड के भी यूनियन टेरिटरी है और लद्दाख भी यूनियन टेरिटरी है, अगर वहां की बेसिक पेज, Equal Pay और इक्वल वर्क की बात कर रहे हैं तो यहां पर उसमें डिस्पैरिटीज किस वजह से है और क्यों है। 2020 फैब में जब हमारे कॉलेज कुलगाम कॉलेज में डॉक्टर मोहम्मद यासीन आए थे, जो डायरेक्टरेट ऑफ कॉलेज थे, तो वो जब वहाँ आए थे तो मैंने उनसे एक क्वेश्चन पूछा था। मैंने कहा था अभी सेशन लेट क्यों हो रहा है, इसमें मिडिल क्लास और पुअर क्लास बच्चे पढ़ रहे हैं, आप कंट्रैक्चुअल्स को के साथ क्यों नहीं उनको अपॉइंट कर रहे हैं या उनको अपॉइंट क्यों नहीं कर रहे हैं, उनका वो स्टेटस क्यों वाला मसला है, या तो उनको लगा लीजिए या उनको हटा के नए कंट्रैक्चुअल्स को लगाइए, ताकि क्या हो जाएगा जो बेचारे बच्चे हैं वो सफ़र ना हो जाए। ये मैंने 2020 की बात की थी और उन्होंने उस टाइम मुझसे ये डायरेक्टली पूछा था कि क्या आप भी कंट्रैक्चुअल हो, जबकि मैंने सीधे कहा मैं परमानेंट फैकल्टी है, मे, मेरा हक बनता है, पहले तो मैं एक ह्यूमन बीइंग हूं तो मेरा हक बनता है कि जो बच्चे यहाँ जे एंड के में है या लद्दाख में है वो क्यों सफर करे, उनको क्लासेस क्यों नहीं लगेंगी। उसके बाद दूसरा इशू है जो मैन फोर्स हम लगाते हैं, मैन पावर मशीनरी लगाते हैं उनको पढ़ाने के लिए, वो मैक्सिमम कॉलेजेस कंट्रैक्चुअल्स के बेस पे ही चलता है और वही वहां वर्क मैक्सिमम करते हैं, उनके छह छह सात सात क्लासें होती है, तो उनको इक्वल वेजेस क्यों नहीं दिया जाता है, उसमें डिस्पैरिटीज क्यों है। अब अगर हम देखेंगे जे एंड के में पूरे 500 से 600 जो हाईली क्वालिफाइड है, एनर्जेटिक लोग हैं, उन्होंने कंट्रैक्चुअल्स के लिए स्टेटस क्यो कोर्ट की डायरेक्शन है, 500 से 600 लोगों ने स्टेटस क्यों लिया है और डायरेक्ट कोर्ट ने डायरेक्शन की है इनको हटाइए मत, इनको कंटिन्यू कीजिए। चलिए एक बात तो वो हो गई, कम से कम 600 बंदे। उसके बाद हाईली क्वालिफाइड आपने पिछले साल या उससे पहले साल दोनों डिवीजन जम्मू एंड कश्मीर में भी दोनों डिवीजन में कम से कम 3000 लोगों को अपॉइंट किया ऑन बेसिस ऑफ कंट्रैक्चुअल।
लेकिन उनकी अगर आप सैलरी देखेंगे, उनका पूरा मतलब उनको अपॉइंट किया जाता है, लेकिन आप लोग कब करते हैं? जब आपका काम मतलब खत्म होता है, आप उनको मीगर बेस पे सैलरी देते हैं। मीन्स जो उनके मीगर वेजेस होते हैं वो भी आप फिलफुल नहीं करते हैं। ये दोनों जब हम कंबाइन करेंगे तो नियर अबाउट फोर थाउजेंड लोग सफर हो रहे हैं जो हाईली क्वालिफाइड है, हाईली उनके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, उनके पास डिग्रीज है, उनके पास हर एक और तरीका है पढ़ाने का, और मेजर कॉलेजेस उन्हीं कंट्रैक्चुअल्स पे ही डिपेंड होते हैं क्योंकि वहां परमानेंट फैकल्टी या तो कम है या तो वो पढ़ाते नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि अगर कंट्रैक्चुअल किसी भी डिपार्टमेंट में अपॉइंट किए जाएंगे ऑन बेसिस ऑफ मेरिट और ऑन बेसिस ऑफ मतलब मेरिट के बेस पे या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बेस पे अगर वो अपॉइंट किए जाएंगे तो उनको इक्वल आपको वेजेस देने ही देने हैं, ये कंपलसरी है। और अगर आप उनको वेजेस इक्वल नहीं दे रहे हो या अगर उनमें और परमानेंट फैकल्टी में मिनिमम डिस्पैरिटीज होती है, ये मैं नहीं कहता हूं, ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, 39 आर्टिकल 38 आर्टिकल वही कहता है कि उनको इक्वल वेजेस दिए जाते हैं या मिनिमम डिस्पैरिटी परमानेंट और कंट्रैक्चुअल में रखी जानी चाहिए, लेकिन वैसा नहीं होता है, उनकी वायलेशन की जाती है। उसके बाद कौन कौन सा आर्टिकल 14 भी हम वायलेट करते हैं, आर्टिकल 16 वायलेट करते हैं, उसके बाद 309 आर्टिकल वायलेट करते हैं और 21 आर्टिकल, हम इतने आर्टिकल्स हम वायलेट करते हैं अगर उन, हम उनको इक्वल सैलरीज नहीं देते हैं। अब आप देख लीजिए, अगर रिसेंटली केस देखेंगे state of Gujarat versus PWD employment employees जो थे 2013 का केस है, उसमें उन्होंने क्या कहा कि अगर आप उनको Equal Pay नहीं देते हो, मतलब वहां के पीडब्ल्यूडी के ऑफिशियल्स को, तो आप वायलेट करते हो 14 आर्टिकल, 16 आर्टिकल, 13 आर्टिकल। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कह रहा है, ये एक कोर्ट की डायरेक्शन है। उसके बाद आप वायलेट करते हो 38 और 39। 38 में सीधे कहा है state to secure a social order for the promotion of welfare of the society. और उसमें और एक इंपॉर्टेंट चीज है, minimise the inequalities in income and endeavour to eliminate inequalities in status. Means जो परमानेंट फैकल्टी है और जो कंट्रैक्चुअल फैकल्टी है उनमें मिनिमम वेजेस का डिफरेंसेस होने चाहिए और उनको इक्वल वेजेस दिए जाने चाहिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे यूनियन टेरिटरी दिल्ली में बेसिक सैलरी मैंने ऑर्डर निकाला है वो 57,700 है, लेकिन यहां के उन्हीं हाईली क्वालिफाइड, उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है, highly analytical bent of mind है, वो लोग वो इक्वल वर्क करते हैं, लेकिन तब भी उनको आप क्या देते हैं, आप सिर्फ 28,000 देते हैं। अब मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नर साहब से। बहुत सारे गवर्नर्स आते हैं, पिछले चार पांच साल में देख लीजिए, एक गवर्नर आया, दूसरा गया, तीसरा गया, या इवन डायरेक्टरेट ऑफ कॉलेजेस भी एक आता है, यासीन साहब आ गए, फिर आज मैम है, फिर कल कोई आएगा। लेकिन हम्बल रिक्वेस्ट है, जो भी हायर ऑफिशियल्स होंगे वो इन मतलब जितने भी हाईली क्वालिफाइड है इनकी तो बात कीजिए, इनको तो इक्वल पे दे दीजिए, इनको भी वही यूनियन टेरिटरी। जब आप कहते हैं एक ही संविधान है, एक ही वो होना चाहिए, तो इक्वल वेजेस उनको दे दीजिए, उनको भी फिफ्टी सेवन थाउजेंड कीजिए। अगर फिफ्टी सेवन नहीं, वहां टी ए डी ए ज्यादा है तो उससे थोड़ा कम फिफ्टी थाउजेंड तो उनकी बेसिक सैलरी कीजिए, उसके बाद उनको अपॉइंट कीजिए और उनका पूरा सेशन जो जाता है, आपने दिल्ली में देखा होगा, अगर वहां विंटर समर वेकेशन होती है तो वो, वो दो महीने भी वो सैलरी लेते हैं, लेकिन आप यहां उससे पहले ही दो महीने पहले ही उनको बेदखल करते हो, जम्मू रीजन हो या कश्मीर रीजन हो, तो वो सफर तो होंगे ही। हम्बल रिक्वेस्ट है मेरी गवर्नर साहब से कि प्लीज और प्लीज इनका ध्यान दे दीजिए। ये थर्टी फाइव हंड्रेड लोग हैं दोनों रीजन्स में, अगर लद्दाख की बात करेंगे वहां भी कम से कम पांच छह सौ लोग होंगे, तो उनकी बात कीजिए, वो हाईली क्वालिफाइड है, वो उनकी बात कीजिए और उनको Equal Pay दिला दीजिए, ताकि उनको एक मतलब जो जख्म लगा है उनको उस पर एक मरहम हो जाएगा और उनकी फैमिलीज भी सफर नहीं करेंगे। और जो हमारे मिडिल क्लास और पुअर क्लास के बच्चे कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, जब आप उनको इक्वल वेजेस दे देंगे तो वो पढ़ाएंगे भी अच्छा, और उनको as soon as possible appoint कीजिए, ताकि कॉलेजेस का भी जो एनवायरनमेंट होगा एजुकेशन का वो बेटर हो जाएगा। बाकी thank you.